बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर में हम देखेंगे computer vision को, computer vision किस तरीके से काम करता है और उसकी बहुत बेसिक की चीज़ें, ठीक है। तो ये चीज़ें हमारे लिए deep learning के अंदर इमेज रिकग्निशन और बाकी जिस किस्म के टूल हमने फ्यूचर में यूज़ करने हैं उसको भी समझने में हमें कारगर साबित होंगी। और सेकेंडली हम open cv के एक लाइब्रेरी को यूज़ करेंगे पाइथन के अंदर, जो लाइव फीड लेके हमें computer vision के ऊपर हेल्प करती है कि किस तरीके से उसे रीड करना है। खासतौर पे वेब कैम, तस्वीरें, सो ऑन एंड सो फोर्थ, आप काफ़ी किस्म का इसमें काम कर सकते हैं। We will see that in a minute इंशाल्लाह। इसमें बिगर फ्रेंडली है, बिगिनर फ्रेंडली सारी बात है, और आप हम uh, इसमें मिलके एक दो प्रोजेक्ट भी करने वाले हैं। रोजाना की बेसिस पे हम तकरीबन 20 से 25 मिनट open cv को दिया करेंगे ताकि एक छोटा सा प्रोजेक्ट हम साथ साथ लेके चलें और हमें समझ आए कि computer vision कैसे डील करती है चीज़ों को, ठीक है, और datascience में क्यों ज़रूरी है। अगर हम गौर करें तो आहिस्ता आहिस्ता हमारा तस्वीरों का डेटा बढ़ रहा है, हेल्थ केयर के अंदर बढ़ रहा है, नॉर्मल डेली लाइफ में बढ़ रहा है, सोशल मीडिया के ऊपर बढ़ रहा है, आपकी लाइव कैमरे की फीड, वेब कैम का इतना ज़्यादा नॉलेज आ चुका है इस वक्त कि वो बढ़ रहा है डेटा, ठीक है। अक्सर औकात आपने देखा होगा कि क्रिमिनल आइडेंटिफिकेशन के लिए बहुत ज़्यादा तस्वीरों का डेटा जो है वो कारगर साबित होता है। ख़ासतौर पे बॉर्डर क्रॉस की जो पुलिस होती है वो इसे यूज़ करती है, और साइबर सिक्योरिटी और क्राइम डिटेक्शन के लिए बड़ा कारगर साबित होता है। तो open cv यानी कि computer vision की ये जो लाइब्रेरी है ये भी हमें हेल्प करती है बेसिक सीखने के लिए। एंड इन फ्यूचर आप अगर Machine Learning बेस्ड कोई ऐसे एल्गोरिथम डेवलप करना चाहते हैं जो लाइव फीड के ऊपर, कैमरे की फीड के ऊपर काम करके आपको रियल टाइम में आउटपुट दें, then you can use this library as well. ये TensorFlow से थोड़ी सी हटके है, बट कॉन्सेप्ट जो यहाँ पे हम समझेंगे open cv के computer vision के, वो हम आगे लेके चलेंगे। क्या क्या करने वाले हैं, कौन कौन सी चीजें करने वाले हैं, वो यहाँ पे सारी मैं आपको बता देता हूँ बारी बारी। सबसे पहले हम देखेंगे कि किस तरीके से इमेजेस काम करती हैं, पिक्सल्स क्या होते हैं, एचडी क्या होती है, एसडी क्या होती है, साइज क्या होते हैं, और तस्वीरों को न्यूमेरिक डेटा के अंदर कैसे कन्वर्ट किया जाता है, न्यूमेरिक डेटा क्या होता है, so on and so forth. पहली डेफिनेशन जी, पिक्सल्स क्या होते हैं। आप में से कितने लोगों को पता है कि पिक्सल्स क्या होते हैं? पिक्सल्स आपने सुना होगा ना कि फलां कैमरा एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा आया जी सैमसंग का, कितने दो सौ मेगापिक्सल का कैमरा है। पुराने दौर में छह मेगापिक्सल का डिजिटल एक कैमरा होता था, और जिसके पास होता था ना उसको लोग सल्यूट मारते थे एक किस्म के, खास तौर पे जब नई नई फेसबुक आई थी। मेरे पास था, मुझे पता है, फिर लोगों के इतने मैसेजेस आते थे यार तस्वीरें भेज दे, तब व्हाट्सएप भी नहीं चलता था। सो जस्ट इमेजिन लोगों ने काफ़ी खर्चा किया होता था। तो तब जो तस्वीर बना लेता था वो अच्छे वाली, वो नहीं मिलती थी जल्दी, खास तौर पे जब ब्लर नया नया आया था ना, पीछे ब्लर हो जाता था बैकग्राउंड, लोग बड़े परेशान होते थे किससे बनवाएं। सो वहां पे भी पिक्सल्स काम करते थे और अब भी पिक्सल्स काम करते हैं। Pixels are basic units of images.
ठीक है, कैसे? आपकी जो स्क्रीन होती है ना, उसके ऊपर एक माइन्यूट एरिया होता है। लाइक ये पूरी एक स्क्रीन है, इसके ऊपर एक माइन्यूट एरिया है। वो माइन्यूट एरिया जो स्क्रीन या डिस्प्ले स्क्रीन के ऊपर मौजूद होता है, वो तीन किस्म की या चार किस्म की लाइट छोड़ता है, डिपेंड्स ऑन योर एलसीडी। ठीक है, वो लाइट्स के यूनिट आरजीबी होते हैं, red green blue. Red green और ब्लू, ये तीन प्राइमरी कलर से मिलके बाकी सारे कलर्स बनते हैं। तो आर, जी और बी की जो इंटीग्रेशन है डिफरेंट चीजों की, वो मिलके आपको एक कलर शो करवाती हैं। तो अगर वो माइन्यूट एरिया सबसे बेसिक यूनिट को हम देखें तो वो एक तस्वीर का पिक्सल होता है। ठीक है, जितनी बड़ी तस्वीर, जितनी मर्जी हैवी कैमरा हैवी कैमरा से सीखी हो, बनी हो, वो एक जो तस्वीर होती है उसकी क्वालिटी ज्यादा तब होती है जब एक एरिया में ज्यादा पिक्सल हो, यानी कि पिक्सल बहुत छोटा हो जाए। आपने अक्सर औकात सुना होगा कि यार तस्वीर बड़ी खराब सी है, ये पिक्सलेटेड तस्वीर है, यानी कि पिक्सल मैं अपनी आंख से ही देख पा रहा हूँ। समझ रहे हैं बात को? यानी कि ये वाली तस्वीर आपके सामने है, अगर कोई अंदाजा लगाए तो बड़ी गौर करनी पड़ रही है कि सूरजमुखी की तस्वीर है, ठीक है, सनफ्लावर की है। क्यों? क्योंकि पिक्सल्स आपके सामने नजर आ रहे हैं। यही पिक्सल छोटे होते, बहुत पीछे को गए होते, तो आप ये तस्वीर अच्छे तरीके से देख पाते। तो इसका मतलब यह है कि पिक्सल बेसिक यूनिट है किसी भी इमेज का। अब इमेजेस कैसे बनती हैं और कौन-कौन सी चीजें उसके अंदर इन्वॉल्व होती हैं, उस पर चलते हैं। हमारे पास तीन किस्म के पिक्सल्स होते हैं। अगर हम सिंपल एक तस्वीर की बात करें, एक होता है ऐसा एरिया जो अनइफेक्टेड है, यानी कि बिल्कुल ब्लैंक आ रहा होता है, वहां पे कोई भी इल्यूमिनेशन नहीं चल रही होती। दूसरा होता है एडजेसेंट पिक्सल और तीसरा होता है को पिक्सल। इन तीनों पिक्सल्स की अगर बात की जाए तो ये तीनों पिक्सल्स मिलके आपकी तस्वीर बना रहे होते हैं। आपकी तस्वीर में अक्सर औकात आपने देखा होगा कि कुछ एरियाज ऐसे होते हैं जो व्हाइट कलर के होते हैं, बिल्कुल ही ब्राइट। कुछ ऐसे होते हैं जो कलरफुल होते हैं, बहुत ज्यादा कलरफुल, और कुछ ऐसे होते हैं जो बिल्कुल डार्क होते हैं। तो हर एक पिक्सल के अंदर डिफरेंट किस्म की कलर्स की वैल्यूज होती हैं जो उस तस्वीर को फाइनलाइज करती हैं। फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे हमारे पास ये तस्वीर जो है 20 पीपीआई की है। पीपीआई क्या होता है? पिक्सल्स पर पर इंच। ये कितने की है जी? 10 पीपीआई, 10 पिक्सल्स पर इंच। एक इंच के अंदर कितने सेंटीमीटर्स होते हैं?
2.54। अब मेरी बात सुनिएगा, ये गिने एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, ये दस पिक्सल्स हैं, इस साइड पे भी इस साइड पे भी, ठीक है। तो अगर मैं आपको इसकी तशबीह दूं तो हमारा जो इंचेस होती हैं, एक जो उंगली का एक हिस्सा होता है वो भी एक इंच के इक्वल तकरीबन होता है अगर देखा जाए। जिसके हाथ बहुत ज्यादा लंबे हैं वो ना कि देखे उसको, नॉर्मल पर्सन का, तो वो जो एक इंच है उसके अंदर कितने पिक्सल्स हैं, अगर वो बड़े बड़े कट हैं तो वो टेन पिक्सल्स है, अगर छोटे छोटे कट्स में डिवाइड है तो ट्वेंटी पिक्सल्स है। यही अगर दो सौ पिक्सल्स का होता पर इंच, तो ये तस्वीर हमें बिल्कुल एक अच्छी शेप में नजर आ रही होती, ये जो ब्लू कलर है साइड पे, ठीक है। अब जो हमारे पास एलसीडी होती है वो कुछ इस तरीके से होती है, blue green and red RGB colours इस तरीके से चलते हैं और हर पिक्सल को इल्यूमिनेट करते हैं, हमारे पास फिर कलर्स आते हैं। इसी तरीके से जब हम डिफरेंट किस्म की स्क्रीन साइजेस को देखते हैं, उसमें वीजीए साइज होता था, एक्स वीजीए होता था, फोर बाई थ्री रेशियो होती थी, एचडी होता था, एचडी टीवी जैसे है हमारे पास नाइनटीन एटी। फिर अभी यूट्यूब आ गया, ये तो और भी आसान कर दिया उन्होंने, four K, two K, ten eighty P, seven twenty P. ये सारा कुछ डिपेंड करता है कि आपके पास उसकी स्क्रीन का साइज क्या है और उसके अंदर कितने पिक्सल्स चल रहे हैं, ठीक है। तो इस डिटेल में नहीं मैं जाने वाला, मैं डायरेक्ट आगे चलता हूँ। सबसे पहले हमारे पास बिट और बिट डेप्थ की बात कर लेते हैं। अब ईच पिक्सल के अंदर कितने बिट्स यूज हुए हैं वो एक बिट डेप्थ को शो करता है। हमारे पास अगर बाईटोनल इमेज है, जिसे हम ब्लैक एंड व्हाइट इमेज बोलते हैं, वो कुछ इस तरीके से होती है, या तो बहुत व्हाइट एरिया होते हैं या ब्लैक एरिया होते हैं, ठीक है, ऐसे ही है ना इमेज का। तो जब हम व्हाइट और ब्लैक एरियाज को देखते हैं यहाँ पे, तो हम एक अंदाजा लगा सकते हैं कि ये बाईटोनल इमेज है। अगर हम कलर्स की बात करें, आप में से काफी लोग जो हैं फोटोग्राफर्स भी होंगे, या उन्हें कलर्स का शौक होगा, या मोबाइल की स्क्रीनों को पढ़ने का शौक होगा, एलईडीज, डिफरेंट किस्म के पैनल्स वगैरह आपको पता होंगे। नहीं पता तो आपको बता देता हूँ कि एट बिट का जो डेप्थ होती है ना, उसके अंदर आर की रेंज जो है ना, रेड की रेंज जीरो से टू फिफ्टी सिक्स तक होती है, मतलब वन से टू फिफ्टी सिक्स कलर्स होते हैं। रेड की टोन्स दो सौ छप्पन होती हैं, ग्रीन की टोन्स भी दो सौ छप्पन स्केल तक जाती हैं, ब्लू की भी इतनी जाती हैं। तो आप तीनों को मिला के एक कलर बनाते हैं। इसका मतलब ये कि इन तीनों को अगर मल्टीप्लाई किया जाए तो हमारे पास पॉसिबल कलर्स कितने बनते हैं, सिक्सटीन मिलियन।
अगर हम एट बिट की बात करें, और यूजुअली आपके कैमरे, आपके मोबाइल्स और डिफरेंट किस्म के जो फोटोग्राफी के इंस्ट्रूमेंट हैं वो एट बिट के ऊपर काम कर रहे होते हैं। फिर आते हैं बड़े महंगे कैमरे जिसके ऊपर आपकी मूवीज रिकॉर्ड होती हैं, वो बेसिकली रिकॉर्ड कर रहे होते हैं टेन बिट की डेप्थ के ऊपर, डेप्थ के ऊपर। वो क्या करते हैं, दो सौ छप्पन की बजाय आपके पास दस सौ चौबीस एक कलर की रेंज होती है, एक से लेके दस सौ चौबीस तक की वैल्यूज होती हैं। ये वही बात है कि हमें, हमारे लिए रेड रेड ही है, ठीक है। वो जो लड़कियों के लिए होता है ना, आतिशी रेड, फलाना रेड, वाइन रेड, ये रेड, वो रेड, फिर उसी में पिंक की टोन आ जाती है, और जैसे वो सारी कंफर्मेशन चलती है इसी तरीके से दो सौ छप्पन कलर की रेंज है यहाँ पे, यहाँ पे दस सौ चौबीस रेड के, ग्रीन के और ब्लू के, तीनों मिलके तकरीबन तकरीबन वन बिलियन प्लस कलर्स बनाते हैं। और ट्वेल्व बिट क्या करती है, ये ओवर sixty eight billion possible colours आपको देती है। तो इसका मतलब जितनी एक तस्वीर की बिट डेप्थ ज्यादा होगी उसमें उतने कलर्स के ज्यादा कॉम्बिनेशन होंगे। नॉर्मली आपके पास टू फिफ्टी सिक्स या एट बिट की आपके पास डेप्थ होती है, ठीक है। तो मतलब ये जब भी आप किसी कलर की रेंज पे जाते हैं तो आपके पास आरजीबी की वैल्यू टू फिफ्टी सिक्स तक होगी। ये आपको बताने का क्या मकसद है, वी विल सी नाउ। अब ब्लैक एंड व्हाइट की जो रेंज है बेसिकली ब्लैक जीरो को बोलते हैं और व्हाइट वन को बोलते हैं अगर देखा जाए, ठीक है। मतलब ये कि जब आप इस तस्वीर को बनाएंगे तो स्क्रीन के ऊपर ब्लैक की वैल्यू जो है वो जीरो है, व्हाइट जहां जहां पे है वहां पे वन आ जाएगा। इसी को अगर हम पिक्सल्स में डिवाइड करें तो जितने पिक्सल्स हैं वो हर एक पिक्सल एक वैल्यू को रिफ्लेक्ट कर रहे होंगे, ठीक है। और वो वैल्यूज हमें फाइनली नजर आती हैं। कैसे नजर आती हैं, वी विल सी दैट। अब अगर हम यहां पे चेक करें तो हमारे पास ब्लैक की वैल्यू तो जीरो है, व्हाइट का जो हमारे पास वैल्यू है वो टू फिफ्टी सिक्स अगर है, मतलब जीरो से टू फिफ्टी फाइव अगर टोटल देखी जाए, व्हाइट की वैल्यू अगर टू फिफ्टी सिक्स है तो जीरो से टू फिफ्टी फाइव होगी इन द इंडेक्स वैल्यू। जीरो अगर ब्लैक की है तो व्हाइट हमारे पास टू फिफ्टी फाइव की है, ठीक है, लेटेस्ट, क्योंकि हम अगर एट बिट में देखें तो। तो अगर आप गौर करें हमारे पास एट बिट में, जैसे मैंने आपको पीछे बताया यहाँ पे टू फिफ्टी सिक्स एक्सट्रीम है किसी भी पॉइंट की, तो यहाँ पे हमारे पास ब्लैक की जीरो, यहाँ पे टू फिफ्टी फाइव। इसका मतलब जो ग्रे की कलर की रेंज है वो वन से लेके एट द एंड दो सौ छप्पन के पिछले कलर तक, राइट। समझ आ रही है इस बात की कि जब हम बाइटोनल को देखते हैं तो जीरो वन है हमारे पास वैल्यू, ग्रे स्केल को देखें तो हमारे पास स्केल जो होगा जीरो से टू फिफ्टी फाइव तक होगा। तो इसको हम कह सकते हैं two fifty four shades of grey होते हैं हमारे पास, ठीक है। और ये शेड्स ऑफ ग्रे जो हैं ये इंपॉर्टेंट है मल्टी लेवल कलर्स के बेस पे।
अब कलर इमेज में क्या होता है फिर, ये तो मैंने आपको बता दिया कि इतने बिट्स यहाँ पे हैं, 24 बिट फलां जगह पे हैं, वाइट के अंदर बाइटोनल भी आ जाता है और ग्रे कलर भी हो जाता है। ये एक तस्वीर है, ऑब्वियसली मेरी तस्वीर है, मैं किसी की लगाता तो वो कंप्लेन करते, तो मैंने कहा क्यों नहीं अपनी थोड़ी सी शेमलेस एडवर्टीजमेंट हो जाए। स्टैट क्वेस्ट वाला ये बात करता आता है बाय द वे। मेरे पास कलर्ड इमेज है, मैंने उसको ग्रे स्केल में कन्वर्ट किया, ठीक है। हुआ क्या, जो मेरे पास कलर्ड इमेज के वैल्यूज थी वो रिड्यूस होके ग्रे स्केल की वैल्यूज में चली गई, यानी कि मेरे पास 254 शेड्स ऑफ ग्रे आ गए हैं राइट इमेज के अंदर, यहां पर वैल्यू और थी। अगर मैं ये मेरी कलर इमेज को तीन हिस्सों में डिवाइड करूं तो समथिंग लाइक दिस हैपन्स। जैसा कि ग्रे स्केल की इमेज में सिर्फ एक इमेज का 0 से 255 कलर थे, यहां पे हर इमेज के 0 से 255 है, रेड के, ग्रीन के, ब्लू के, ऐसे ही है। ग्रे में जैसे अकेली में थे, यहाँ पे ये तीनों मिलेंगी, अब कलर इमेज बनेगी, ठीक है। तो इस वजह से जब भी आपने computer vision के अंदर कलर से डील करना है, you should know the values of RGB। और अगर आप गौर करें ऑनलाइन किसी भी जगह पे, तो आपके पास जब आपने किसी कलर का कलर कोड देखना होता है, जब आप कोई प्लॉट बना रहे होते हैं या समथिंग लाइक दैट, तो आपको एक हेक्स कोड मिलता है या आरजीबी वैल्यू का कॉम्बिनेशन मिलता है। और डिजिटल कलर्स में ये कॉम्बिनेशन बहुत जरूरी है, खासतौर पे डिजाइनर को ये बहुत इंपॉर्टेंट लगता है। वेब डेवलपर भी इसको यूज करते हैं, प्रोग्रामर्स भी, और हमारे जैसे जो डेटा साइंटिस्ट हैं वो भी। अब ये बायटोनल है, 0 और 1 है इसके दरमियान, या 0 है या 1 है, कोई ग्रे स्केल नहीं है यहाँ पे। ये ग्रे स्केल है 0 से 255 और ये आरजीबी है, रेड ग्रीन एंड ब्लू, ठीक हो गया। तीन किस्म की आपके पास कलर की इमेजेस होती हैं। ब्लैक एंड व्हाइट भी तो कलर है ना, ये ग्रे स्केल है और ये आरजीबी के साथ मिलती हैं। open cv लाइब्रेरी के अंदर इसको बीजीआर बोला जाता है। ये मैं अभी इस वजह से बता रहा हूं ताकि आपको वहां पे कंफ्यूजन ना हो। आरजीबी को बजाय वो बीजीआर लिख देते हैं। So we will use these things. This is the basic knowledge के पिक्सल्स कैसे काम करते हैं और तस्वीरें कैसे काम करती हैं। यही चीज हमारी अगली एक लेक्चर के अंदर आने वाली है, जिसमें हम बेसिकली फैशन एमनिस्ट का डेटा चेक करेंगे और उसके अंदर तस्वीरों के पिक्सल्स और ग्रे स्केल में उसे कन्वर्ट करके और उसकी सारी की सारी एक्स और वाई की वैल्यूज को काउंट करेंगे, फिर उसको नॉर्मलाइज करेंगे। समझ रहे हैं बात को? तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये 256 क्यों है और यहाँ पे बीजीआर या आरजीबी क्यों है, ठीक है। अच्छा, नंबर ऑफ टोन्स कितनी होती हैं एक इमेज में, वो भी मैंने आपको पहले बता दिया, सो वी डोंट डिस्कस हियर। अगर आपको इमेजेस का नॉलेज है ना कि इमेजेस कैसे हम डिज़ाइन करते हैं, open cv क्या होती है, computer vision कैसे काम करता है, पिक्सल्स को कैसे रीड किया जाता है, एक्स और वाई वैल्यूज क्या होती हैं, तो आपको वीडियो का भी पता चल जाएगा कि this is a sequence of images. अगर आप पुराने दौर की बात करें ना, वो जो ऐसे ऐसे घुमा रहे होते थे कैमरों को, अगर आपको याद हो तो जो वो कैमरों को घुमा रहे होते थे ना ऐसे ऐसे, वो आपकी तस्वीरें ले रहे होते थे एक रेट पे, खास रेट पे, और आपने देखा होगा वो एक बड़ी स्लो स्लो हाथ घुमा रहे होते थे। अक्सर औकात अगर जो बच्चे उस दौर में हैं, उस दौर में थे, वो शायद कहते होंगे इन्हों तेज घुमा दे, लेकिन वो उसने फ्रेम रेट सेट किया होता था कि एक सेकंड में कितनी तस्वीरें दिखाएं कि वो एक वीडियो नुमा बने। यानी कि यहां पे मैं बैठा हूं, इधर को मैं सर हिलाता हूं, एक सेकंड में मेरी कोई तीस तस्वीरें आपके सामने से गुजरी हैं जो आपको वीडियो की फॉर्म में नजर आ रही हैं, ठीक है। कभी कभी चौबीस होती हैं, depends on the frame rate. अगर आप एक सेकंड में साठ तस्वीरें देखें, स्लोमो वाले लोग जो टिकटॉक पे स्लोमो बनाते हैं आजकल, इसको बोलते हैं फ्रेम्स पर सेकंड। एक सेकंड में कितनी तस्वीरें आपके सामने से नजर आए। अगर पंद्रह नजर आएंगी तो आपकी भागते हुए की तस्वीर ब्लर होगी, वीडियो ब्लर होगी, सॉरी, अगर आप उसको रोकें एक जगह पे। 24 फ्रेम्स पर सेकंड पे तस्वीर लेंगे तो कुछ इस तरीके से होगी, 60 एफपीएस पे लेंगे तो ये होगी। यानी कि फ्रेम पर सेकंड डिसाइड करते हैं कि आपकी कितनी तस्वीरें एक वीडियो के अंदर जा रही हैं। इसका मतलब ये हुआ, अगर वीडियो को तस्वीरों में तोड़ लिया जाए, you can analyse that video as well, ठीक है। इसी वजह से पुराने दौर में वीडियोस को मोशन पिक्चर्स बोला जाता था, तस्वीरों का हिले वाला चलना या हिलती हुई तस्वीरें, चलती हुई तस्वीरें, मोशन पिक्चर्स। तो यूजुअली वीडियो जो है, अगर आपको ऑडियो पिक्चर्स की टेक का पता है तो वीडियो इजी है। तो वीडियो क्या होती है? Sequence of images, detecting images, and it's also similar to detecting videos, but you can also do the tracking, you can do a lot of other stuffs inside video computer vision, ठीक है। इसके लिए हमें जाहिर बात है वीएस कोड और बाकी लाइब्रेरी की जरूरत पड़ेगी, and we are going to use that one. अब हमने क्या करना है, हमने अभी इसको इंस्टॉल ना कीजिएगा, आप computer vision का open cv डैश पाइथन के थ्रू इस लाइब्रेरी को इंस्टॉल करेंगे अपने एक सेपरेट एनवायरनमेंट में, जहां पे computer vision सिर्फ होगी। अलहदा से अपना माइक्रोसॉफ्ट कोंडा का, मिनी कोंडा का एनवायरनमेंट बनाना है आपने, उसके अंदर सेपरेटली open cv पाइथन की लाइब्रेरी इंस्टॉल करनी है आपने, ठीक है।
सेपरेट अलहदा से बनाना है, TensorFlow वाली में नहीं करनी, मैंने TensorFlow का नाम ही नहीं लिया ना। आपने सेपरेटली इसको open cv को सेपरेट एक एनवायरनमेंट में इंस्टॉल करना है। open cv डैश पाइथन से इंस्टॉल होगी और इसको इंस्टॉल करने के बाद अगर आपके पास लिनक्स या विंडोज है तो आप ऐसे करेंगे, मैक कैसे करेंगे। फिर हम हैंड्स ऑन प्रैक्टिस इस पे करेंगे कि किस तरीके से ये काम करती है और नमपाई इसके लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो हम इसको भी देखेंगे और open cv कैमरे से लाइव इमेज कैसे रीड कर सकते हैं और सो ऑन, कितना आप इजीली काम कर सकते हैं और कौन-कौन सी चीज़ें इसके लिए ज़रूरी हैं। We will be doing that thing. अभी के लिए आपने ये वाली लाइब्रेरी को इंस्टॉल करना है। मैं यहाँ पे स्क्रीन को इसी वजह से स्टॉप करता हूँ और आपको जो मैं नया एनवायरनमेंट जैसे बनाता हूँ वैसे आपको बना के दिखाता हूँ ताकि इजी हो जाए आपके लिए। तो ये मेरे पास आपके सामने स्क्रीन नज़र आ रही होगी, राइट। मैं नए टर्मिनल पे जाता हूँ यहीं से और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कोंडा या माम्बा यूज कर लेते हैं, mamba create minus n open underscore C V, ठीक है। ये मेरे पास इन्वायरमेंट क्रिएट हो जाएगा, फौरन से हो गया। Mamba activate open underscore C V, ये मेरे पास चल पड़ा, एक्टिवेट हो गया एनवायरनमेंट। अब मैं इसके अंदर इंस्टॉल करूंगा, पहले करूंगा पाइथन को इंस्टॉल, ठीक है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ माम्बा इंस्टॉल पाइथन, क्योंकि पाइथन के अंदर चलनी है ना ये, ठीक है। तो ये माम्बा से थोड़ी सी स्पीडली काम हो जाता है। मैं बाकायदा इसी टर्मिनल के अंदर इसी वजह से काम करता हूँ क्योंकि ये कदरे इजी और स्पीड से हो जाता है। ये हो गया जी हमारा पाइथन इंस्टॉल। ऑब्वियसली मैं नमपाई की लाइब्रेरी भी इसमें इंस्टॉल करूंगा, बाकी पांडास वगैरह सारा कुछ, लेकिन फॉर नाउ open cv हम करेंगे। अब करेंगे pip install open cv dash python. अगर ये नाराज हुई तो वी विल सी, नहीं नाराज नहीं है, चल रही है, बत्तीस एमबी की लाइब्रेरी है। It will install NumPy automatically, so you don't need to install NumPy, ठीक है। ये मेरे पास open cv की लाइब्रेरी यहाँ पे इंस्टॉल होगी, ठीक है। अब यहाँ पे pip install IPY kernel भी हमने करना होता है, जिससे आपका ये कर्नल साहब चल रहे होते हैं जुपिटर नोटबुक में। ये मेरे पास IPY कर्नल साहब चल रहे हैं, अब इंस्टॉल हो रहे हैं। ये बाद में भी इसने मांगना ही है इसको करने के लिए, तो मैंने पहले से ही कर लिया। So this is how you can work in open CV library. ये मैंने इंस्टॉल कर ली है, अब इसके ऊपर हम काम करेंगे। बट आई वुड सजेस्ट कि हम जो है अब मूव करते हैं हमारे deep learning के एल्गोरिथम की तरफ, क्योंकि जो मैंने पिक्सल्स आपको समझाए हैं वो बेसिक उस प्रोजेक्ट की है जो अभी हम करने वाले हैं, ठीक है।
ठीक हो गया। ये मैंने एक सेपरेट इन्वायरमेंट बनाया है, ठीक है, open cv का। So we have to install this in a separate environment. उसकी रीजन मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि रोजाना हमने पंद्रह से बीस मिनट इस पे काम किया करना है ताकि हमें बारी बारी ये चीजें समझ आती रहें। मैं यहाँ पे अपनी स्क्रीन को स्टॉप करता हूँ और।